हाई फ्रेंग्स मैं हूँ आपके साथ तन्वी सूर वॉल्वूट में आए दिन कैट फाइट्स होती है नई नई फिल्म में रिलीज होती है स्टार्ट को वार्ट्स मिलते हैं स्टार्स ट्रोलिंग का शिकार होते हैं लेकिन आज में इन सब के बारे में नहीं बलकि इस साल के सबसे अमीर अक्टर स्किलिस टाप के लिए लेकर आई हूँ आच्चली फॉब्स मैग्जिन ने इंडिया के टॉप हंडर सेलिप्स के लिए चारी की है चो कमाई के मामले में सबसे आगे हैं सबसे पहले नमबर पर है सलमान खान 253 करोड 25 लाक्स के साथ नमबर थर्ड पर है अक्षी कुमार 185 करोड के साथ नमबर सिक्स पर है आमिर खान 97.5 करोड के साथ नमबर सेवन पर है अमिता बचन 96.17 करोड के साथ नमबर एट पर है रनवीर सिंग 84 करोड 67 लाक्स के साथ टेंथ पर है अजे देवन 74 करोड 5 लाक्स के साथ थर्टीन्थ नमबर पर है शारुखान 56 करोड के साथ नमबर 14 पर है रजनीकान 50 करोड के साथ 15 पर है वरुन धवन 49 करोड 58 लाक्स के साथ 17 नमबर पर है रनवीर कपूर 44 करोड 5 लाक्स के साथ नमबर 19 पर है संजेदत 37 करोड 85 लाक्स के साथ नमबर 24 पर है पवन कल्यान 31 करोड 33 लाक्स के साथ नंबर 26 पर है विजे 30 करोड 33 लाक्स के साथ 28 पर है जूनियर एंटियार 28 करोड के साथ 29 पर है विक्रम 26 करोड के साथ नंबर 33 पर है महेश बाबू 24 करोड 33 लाक्स के साथ 34 पर है सूरिया 23 करोड 67 लाक्स के साथ 34 पर है विजे सत्युपाथी 23 करोड 67 लाक्स के साथ 36 पर है नागा अर्जुन 22 करोड 25 लाक्स के साथ 37 पर है सिधात मलोत्रा 21 करोड 67 लाक्स के साथ 41 पर है रितिक रौशन 19 करोड 56 लाक्स के साथ 42 पर है जॉन अब्राहिम 19 करोड 3 लाक्स के साथ 53 पर है धनुश 17 करोड 25 लाक्स के साथ 54 पर है शाहिद कपूर 17 करोड 17 लाक्स के साथ 57 इर्फान खान 16 करोड 67 लाक्स के साथ 64 पर है अलू अर्जुन 15 करोड 67 लाक्स के साथ 65 पर है अनिल कपूर 15 करोड 5 लाक्स के साथ 72 रामचरन 14 करोड के साथ 75 टाइगर श्रॉफ 13 करोड 5 लाक्स के साथ नमबर 88 पर है सैफली खान 10 करोड 25 लाक्स के साथ तो ये थी उन स्टार्स के लिस जिन्होंने इस साल सबसे जादा कमाई की वैसे कहना गलत नहीं होगा कि सलमान खान और अक्षे कुमार आजकल खूब पैसा छाप रहे हैं और अपनी फिल्मों से ओर्डियंस का दिल भी चीतने में काम्याब हो रहे हैं वैसे अभी पिछली बार हम आपको सबसे रिच आक्टरस के लिस्ट भी दिखा चुके हैं जिसमें सबसे पहले नंबर पर बॉलिवुट की मस्तानी गल दिपिका पाडू कौन थी वैसे आपको हमारी स्पेशल रिपोर्ट कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं